असलाम अलेकुम यूज इस जवाद वेलकम बैक टो इनेदर वीडियो तो ले आए हूं जी आप लोगों के लिए कंप्यूटर वाले बच्चे जो हैं इनके लिए यह वीडियो फस्ट वीडियो है आज ही अपलोड इंशाला हो जाएगी आप लोगों की इतनी कमेंट्स देख देखके तो कंप्यूटर वाले बच्चों का जोश देखके मैंने का आज ही वीडियो बनाते हैं आला कि आज मैं बहुत ज्यादा बिजी हूँ उर्दू के MCQs वाली वीडियो भी अपलोडिंग पे सोरी एक्स्पोर्टिंग पे लगा गया है हूँ अभी उनके नेपियर बौन और स्लाइड रूल पहला यह आपका क्वेश्चन थे उसके बाद अगला क्वेश्चन भी में शॉर्ट क्वेश्चन यह इंपॉर्टन थे गश्चन थे इस वर्य वर्य इंपॉर्टन और टैंथ का जो मैंने गैस दिया था हुँ उससे अलहम दोला 90 पर तो यहां पे उसके बाद थर्ड नमबर है कि एहमद अ क्लास नाइन स्टूडेंट इस फादर तो रिप्लोस इस होम कम्प्यूटर फॉर सी आर्टी मोनीटर विदिन एलसी डी मोनीटर तो एहमद था जो कि एक नाइन क्लास का स्टूडेंट था वो अपने अमी अबा को कहता है कि आप क्या काम करें हमारा जो 9th क्लास वो हमारा जो CRT वो बड़े वाला कम्प्यूटर होता है वो जो गैंडा सा बड़ा सा कम्प्यूटर है तो उसको क्या करें LCD से रिप्लेस करें तो हम उसकी डिमांड को इस तरह जिस्टिफाइ कर सकते हैं कि डेफिनेटली उसका दिल करता है यार लेटिस्ट टिकनोलजी हो मारे गार में और लाइट सेविंग और इनर्जी सेविंग जो भी आपका है इसका आंसर आपने लिखने अपने पास से नहीं चोड़ना बाकी यह अगला क्वेश्टन कोन से है कि वाट विल एपन इफ दे स्टोरीज डिवाज़ रिमूट फ्रॉम अ कम्प्यूटर तो दिस अगें आं इंपॉर्टन क्वेश्टन तो कम्प्यूटर काम ही नहीं करेगा फिर उसके बाद डिफ्रेंशेट बेविन फिरिमॉर्वर फिर अपिलिकेशं जार्ट साथिर्ण ब सब्सक्राइब केड़ विल साथ्टन से लुडि विल नहीं को अगें आगें आगें तो स्टास डेट और परफॉर्ण वाउट वर्मार्क यह वल्य आपने कर लेने बहुत इंपोर्टन रहें बेशख आप बचे कहरें आप बुक से बता रहें और बाइ मैं समान से उतार के ने कुट्टें आया अनसर ले तो जो बता रहूं आप लोग करो अभी कंप्यूटर वले बचे भी कह रहते हैं आप ने सारा बुक से रहा दिया पर जबाद ऐसे नियु करा दिया थे short note on second generation of computer and technology used in it or also write down the model used in second generation computer उसके बाद आपने short note लिखने हैं जी किसके उपर हाडवेर इंजीनियर के उपर उसके बाद डाटा बेस मेनेजर के उपर नेटवर्क अड्मिनिस्टेटर के उपर और वेब डिजाइनर के उपर उसके बाद आपने लिखने है कि describe the following types of application software तो यह आप नीचे देख सकते हैं productivity software entertainment education software वगएर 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 तो यह अगर हम आएं तो यह आगे इसका नेपियर बोन वगएर यह slide rule सारा solve वो हुए है तो solution की तरफ अभी हम नहीं जा रहे है क्योंकि टाइम हमारे पास कम है यहां पर हम आगे आपके चैप्टर नंबर टू पर fundamentals of operating system पर तो इसके एमसी के उस बाद मैं कराऊंगा आपको तफसील से इन्शाला काल इसकी सुबह सबहरे कोशिक करूंगा वीडियो डाल दूँ तो अभी चलते हैं आगे जी सेक्शन बी पर उसके बाद हमें सेक्शन भी पर दें कंप्यूटर ससी का यह चैप्टर नंबर टू है फेल्द में इस अपरेटिश्टम फार्डेश है था जाएं यह तो इसके इस इसवाटियो अपिर्ट फीटर के फाइशन जाफियों इसके बाद त्यूब ञार कि उसके बाद रूप्यूटियर बीडियों से इस फिर जापर चोड्टेश्टंग जीश्ट टाइश्यों between a single user and multi user operating system और उसके बाद what is meant by resources of a computer what is an operating system list common types of operating systems और उसके बाद what is a disk operating system डास्क और उसके बाद list the classification of operating system तो अगर हम आगे चलें तो यहां पर अपने लिस्ट the types of operating system को भी देख लेने long question की बात करें इसमें तो long questions में हमारे पास जाता है explain the functions of operating system write the note on Macintosh और Linux operating system this is again a very very important question तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यह long question में आपका आजएगा उसके बाद describe between following computer interface command line interface graphical user interface menu drive interface उसके बाद describe the following type of operating system batch real time or time sharing system आगे हम chapter 3 data communication पे आगे हैं तो इसमें आपने पहला question जो इसका आता है differentiate between analog signal and digital signal उसके बाद why digital signal are using computer उसके बाद name the properties of good communication system उसके बाद give any three reason why guided communication medium is more reliable than unguided उसके बाद what is meant by transmission impairment उसके बाद differentiate between attrination and distortion and what is the cross talk or what is the deal of modern and why it is used describe the data rate and border rate define the bandwidth यह बेंडविज यह बहुत important question है उसके बाद जी हमने why do satellite stay orbit in a level fall on the earth उसके बाद describe signal noise to ratio आगे अगे अगे अगर चलते हैं हमारे पास section number C आता है section number C में हमारे पास describe the components of communication system with the help of diagram आती है और इसके बाद describe async cross or synchros transmission nodes और उसके बाद long में आपने twisted cable coxial or fiber optic बहुत important है उसके बाद unguided media वाला भी देख लें और NIC network interface card router or switch this is again a very very important long question तो very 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 important लिख रहा हूं यह तो आपने छोड़ने किसी सूरत में नहीं है उसके बाद use appropriate formula to determine the characteristic of a communication channel तो यहां पर हम आते हैं जी chapter number जो आपका 5 है इस पर तो chapter number I think so 4 है तो यह आपका chapter number 5 computer networks वाल है तो यहां पर आपने जो पहला question देखने है and describe any three difficulty of a company and that may face in a running business or without having a computer network उसके बाद what is meant by what is meant by data transmission is again important question और उसके बाद आपने कौन सा question देखने है के differentiate between half duplex and full full duplex transmission mode उसके बाद the network architecture वाला important है differentiate between a server and client computer यह वाला important है और उसके बाद compare land and when this is again a very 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 important question उसके बाद what is a star topology star और bus और रिंग topology these questions are really really important question तो यह मैंने एक बार presentation भी दी ती और बहुत important presentation थी और उसके बाद the mention any three problems which can which may occur from peer-to-peer connection peer-to-peer networks को भी आपने देखना है और what is ISDN what is CMDA technology and write a note on point-to-point network what is meant by communication over network or write on a communication via telephone network यह भी देख लेने हैं long में कराएं तो what are the advantages of using a network this is again important question describe client server and peer-to-peer networks उसके बाद describe the type of network based on the area covered explain the type of network topology and write a note on DSL and internet connection this is again a very very important question you have to follow and you have to practice it very hard so अगला जो आता है हमारे the data communication on the lines on the basis of transfer rate as per cost month this is again a very very important question and you have to write its advantages and desired advantages तो आगे हम आते हैं चप्टर नबर 6 पे computer and security ethics पे तो you have to attempt the nine parts and the first one is describe the cyber crime what is the importance of computer cyber security and difference set between hacker and a cracker उसके बाद five symptom of malware भी important है और उसके बाद what is differentiate between authentication and authorization उसके बाद हमारे पास जवाता है which authentication methodology provides the high secure identification and verification justify your answer and what is meant by information privacy give any three drawbacks of software piracy what are the types of problem may be faced if a computer user do not comply with moral guidelines or computer ethics name the three places where authentication of people is required and describe the some commonly committed cybercrime so you have to write a lot of cybercrimes as you have heard in newspaper or somewhere else so here is question number 12 what are the computer viruses and describe the multi-modal authentication and there you go to the section c and here you have to discuss three long questions and you have to attempt two of them so define malware and describe its type this is again a very important question explain how malware spreads or explain how to protect the system software from virus attack what are the common methodology of authentication and define the computer ethics and this is again an important question and describe some you know cyber crimes so here i'm gonna discuss some of the important question from whole book so the first one for in the short question is elaborate the open source software shareware and freeware and what do you know about random sex memory RAM and differentiate between engine and analytical engine or define UNIX UNIX and windows operating system this is from your whole book all of five to six chapters and write the three objectives of operating system and write the digital signal why the digital signals are used in a computer give any three reasons why guarded communication medium is more reliable than unguided list the data transmission terminology is differentiate between server and client what is a start topology and why it is real liable than bus or ring topologies write a note on deal of dsl internet connection differentiate between hacker and cracker and differentiate between authentication and authentication and authorization oh and there it goes with section c we have to attempt two questions and number one is what are the advantages of using the networks describe the client and server peer to peer network describe the components of communication with the help of a diagram explain as synchrox and synchrox transmission with the no modes of example use appropriate formula to determine the characteristics of communication channel define the computer ethics and what are the cyber crimes so i hope that today's video will be good so do subscribe to my youtube channel stay tuned allahafis and if you have any query any comment just comment it below and i will respond as soon as possible take care allahafis